चुट्टियों का तो मजा ही कुछ हाऊ रहा है अरे सर जी जागिये फोन उठाइए न प्यारे लाला जी कमिश्नर सहाब और कितनी देर लगा दिये फोन हाने है अब जल्दी से केस नंबर 777 की फाइल लेकर मेरे गारा जाओ इमेडियेटली अब यालारम कहा बाजरा है हाई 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 दिया कहा तुम यह आवास तो द्रवाज़े से आ रही है अच्छा तो यह तुम दोनों की शरारत थी हाई यह शरारत नहीं अंकर यह तो हमारा स्कूल प्रोजेक्ट है बगलर अलाम हम तु बस इसे टेस्ट कर रहे थे अगर किसी ने जबर्दस्ती दर्वासा खोलने की कोशिश की तो यह तुरंत पजने लगेगा गोड़ गोड़ पर अगर यह अलारम सुनने के लिए कोई कारपार ही ना हो तो यह तो मैंने सोचा ही नहीं मेरे पास इसका भी सोलुशन है अंकर मैंने इस अलाम को अपने वाच से जोड दिया है यहने अलाम बच्चते ही मेरी वाच पर भी अलर्ट आ जाएगा वाच वेरी स्मार्ट और काश मेरे इंस्पेक्टर भी ना तुम जैसे होश्यार होते इतनी देर होगी है फिर भी नहीं आए का तुमको पूरा यकिन है कि यह फार्मूला काम करेगा आप पक्क करेगा छुटी मांगने का ब्यस तरीका है यह अब देखना प्यारे लाल का अंपरासान यह वेल्कम बैक प्रोफेसर केक्टस आखिर आप जेल से भाग निकलने में कामियाब हो ही गए हां हां और अब वो उनका अधूरा प्रोजेक्ट पूरा करके शेहर में तबाही मचा देंगे कितना मजा आएगा ना मेरे उस अधूरे प्रोजेक्ट की फाइल कहा है बताओ उस फाइल में मेरे सालों के एक्सपरिमेंट्स लिखे थे उस फाइल के बिना मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा आपके जेल जाते ही आपके सारे एक्सपरिमेंट्स की फाइल्स पूलिस कमिशनर के हाँ धो लग गई हम कुछ नहीं कर पाए तो अब करो वो फाइल मुझे चाहिए मेरे पास एक प्लैन है ऐसा प्लैन कि कमिशनर खुद चल कर वो फाइल्स मुझ तक ले आएगा हाँ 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 लीजी सार पापा को तो रोजस से एलोजी है अब कह करें पांडू दाड़ खाने के लिए तयार हो जाओ और क्या यहारे लाल यह पांडू का आइडिया था में रहना है सेर यह इनकाई आइडिया था आपसे छुटी मांगने का छुटी और तुम्हें और तुम्हारी हरकते तो डिसमेस करने लाग है नाई-णाई डिसमेस मत केजिये यह यह वह फाइल जो आप मंगाय रहे जानते हो यह फाइल कितनी इंपर्टेंट है आज ही प्रोफेसर कैक्टस जेल से फराहार हो गया है मुझे शक है कि वो इस फाइल को डूंडते हुए ना जरूर आएगा आप टंसन मतलीजे सर आम इस फाइल को फोल प्रोटक्शन दूँगा इसी बात का तो टेंशन है मुझे और इसलिए मैं ये फाइल मेरे पास ही रख रहा हूँ द्यान रहे इस बात की किसी को खबर न हो अब जाओ यस सर प्रोफेसर कैक्टस ठैंक यू चिंपु बेटा तुमारा नुस्खा जरूर याद रखूँगा मैं यह वेलकम अंकल अब चलो दिया स्कूल के लिए लेट हो रहे है हाँ हाँ जल्दी जाओ वैसे भी आज स्कूल का लाजदे है और कल से तो तुम लोगों का वकेशन शुरू हो जाएगा फिर खूम मस्ती करना येस चिंपु कल से लापस अफ मस्ती ओके बाई पापा अहां बाई सिंपु स्कूल के बाद मिलेंगे ये फाइल प्रफेसर केक्टस के हाथ कभी न लगे ऐसा कोई ठोस बंदोबस करना पड़ेगा है बाई ये प्रोफेसर केक्टस, तुम्हे या कैसे? मेरी फाइल मुझे दे दो, वरना मेरे होते हुए यह बिल्कुल मुम्किन नहीं मैं वो फाइल नहीं कोई बात नहीं तुम नहीं, तो तुम जैसा कोई और सही अब वो ही लेकर आएगा फाइल मेरे पास वो तुम जैसा कोई Kids, good luck for summer holidays Thank you ma'am Bye, enjoy kids Finally, चुट्टिया शरू I'm so happy holidays में तुम क्या करोगे चिंपू? मैं तो दादी के गाउ जाओंगा मेरी दादी की special खीर खाने यह तो उसी बर्गलर अलाम का सिगनल है जो हमने डोर पर लगाया था इसका मतलब कोई घर में गुसने की कोशिश कर रहा है हरी अप हमें जल्दी तुमारे घर पहुँचना होगा अलाम का चला गया सिंपू, गो, फाइंड आउट कैपुल दिया, अंदर खत्रा हो सकता है तार्ट का फोन तो बंद है, अब क्या करें वहाँ परदे के पीछे कोई है पापा आप इस वक्त घर पर? आओ बेटा हो, वह थोड़ी सी ना भूख लग गई थी तो घर चलाया हाँ सॉरी अंकल, हमें लगा घर में चोर गुसाया है इसी लिए क्या बेवकूफ लड़के, पुलिस के घर कभी वी चोरी नहीं होती कुछ भी बोलता रहता है तू हाँ बापा, आप जिंपू को क्यों डाट रहे हो? उसी ने तो अलाम… पचप, जाओ अपने रूम में जा कर पढ़ाई करो, चलो यह से पढ़ाई? पर आज से तो वेकेशन चुरू हो गई है मैं भूल गया है कितना भत्तमीज पपी है तुमारा? इसे लेकर जाओ यह से मेरा पपी? यह तो सिंपू है, चिंपू का पपी यह बात है तो संबालो अपने पपी को लड़के यह अचानक अंकल को क्या हो गया? इतना अजीब और रूर क्यों बेहेव कर रहे हैं? दिया, I have to go अगर घर में कोई चोर आया ही नहीं तो यह किस ने किया? कुछ गड़बड जरूर है We have to find out, सिंपू यह अजीब अर ब डूर कोको आया है चकुछ झाल झाल